हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है और आज है मार्च की 11 तारीख। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको गुलाब का पौधा दिखाऊंगा जो मैं एक नया लेकर आया था, उसको मैं कैसे रिपोर्ट करता हूं। अभी आप देख सकते हो सीज़न चल रहा है तो बहुत अच्छे तरीके से हमारे सभी पौधे हैं, फूल भी निकाल रहे हैं और इनकी सभी की जो फॉइलेज है वो भी बहुत बढ़िया से आ रही है और हमारे जो प्लांट्स हैं, जो ब्रांचेज़ हैं वो भी बहुत अच्छे तरीके से भी निकाल रहे हैं, जिसके साथ हमारा प्लांट और ज़्यादा हेल्दी बनेगा। तो दोस्तों मैं जो प्लांट लेकर आया हूँ ये थोड़ा सा अलग है। ये हमारे पास है Stand Rose. जैसे आपको पता है एक लंबी स्टिक होती है, उसके ऊपर ग्राफ्टिंग की जाती है। तो ये मुझे प्लांट मिला है और इसकी अभी मैं Repotting करूँगा। ये प्लांट मुझे बहुत दिनों से चाहिए था तो मैंने स्पेशली उनसे कहकर मंगवाया है, तो उनको अभी मिल गया था तो मैं ले आया था। मोस्टली काफ़ी जगह पे तो आसानी से मिल जाते हैं, पर डिमांड के हिसाब से होता है। आप देख सकते हो हमारा जो प्लांट है ये बहुत बड़े एक पॉली बैग में लगा हुआ था, पर इसकी एक बहुत बढ़िया बात है कि ये क्ले सॉइल में नहीं है। ये हमारे यहाँ पे जो नॉर्मल मिट्टी रहती है तो उसमें ही है और इसमें थोड़ा बहुत जो हम कंपोस्ट वगैरह डालकर और ज़्यादा इसको पोरस कर लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ से इनकी ग्राफ्टिंग की गई है और ग्राफ्ट पार्ट से ऊपर आके इसके जो फूल आने लगे हैं, इसके ऊपर हम मल्टी ग्राफ्टिंग भी कर सकते हैं। उन, उन्होंने बताया था जहाँ से मैं लेकर आया हूँ कि आप भी बर्ड ग्राफ्टिंग करने के साथ तो इससे और ज़्यादा कलर्स लगा सकते हैं। तो मुझे पता है ग्राफ्टिंग की जाती है, पर मैंने कभी की नहीं है। डेफिनेटली सही समय आने पर हम वो भी ट्राई करेंगे इस पर। तो आप देख सकते हो दोस्तों जो ये पॉली बैग है इसका बहुत बड़ा है, इसमें मिट्टी बहुत ज़्यादा है ऑलरेडी, तो इसको हम दूसरे पौधों के लिए इस्तेमाल कर लेंगे, पर इस पौधे के लिए मैंने मिट्टी थोड़ी सी अलग बनाई है। तो जब भी आप पौधे का पॉली बैग निकालते हो, याद रखें इसकी जो जड़ें हैं बाहर नहीं आनी चाहिए, बट हम इसकी मिट्टी आसपास से निकालेंगे ज़रूर, पर बीच वाली जो मेन रूट होती है वो कभी भी पौधे की नहीं निकालनी चाहिए। आप देख सकते हैं दोस्तों इसकी मिट्टी जब हम निकाल रहे हैं इसके नीचे से सक्कर्स भी निकल रही हैं, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे लग रही थी ब्रांचेस, क्योंकि ये जो प्लांट है इसका जो रूट स्टॉक है तो वो भी मुझे हेल्दी लगा। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमारा प्लांट है ईजिली सर्वाइव कर जाएगा, क्योंकि जब ग्राफ्टिंग वाले कोई भी पौधे हम लगाते हैं उसका नीचे वाला रूट स्टॉक एरिया ज़रूरी है कि हेल्दी हो। मिट्टी में दोस्तों थोड़ा सा मैंने लीफ मोल्ड मिलाया है और कोकोपीट मिलाया है, वर्मी कंपोस्ट हो गया और थोड़ा सा रॉक फॉस्फेट। तो ऐसी चीज़ों को मिलाकर मैंने थोड़ा सा इसको और ज़्यादा हल्का कर लिया है, पोरस कर लिया और उस मिट्टी को ही हम दोबारा से डाल देंगे। तो हमारा धीरे धीरे से जो प्लांट है ग्रो करना शुरू कर देगा। इसका रूट बॉल इतना बड़ा नहीं था, ये वैसे ही बड़े पॉली बैग में लगाया था जैसे मैंने आपको बताया है। तो आसानी से हम आसपास से इसकी जो जैसे मिट्टी वगैरह भरकर इसको रख सकते हैं। और याद रहे दोस्तों, जैसे आप कोई भी पौधा पहली बार लगाते हो, जैसे आपके पास गुलाब का पौधा है या फिर कोई और परमानेंट प्लांट है, तो उसमें आपने एक बार फंगीसाइड ज़रूर डालना है, फंगीसाइड वाला पानी। अगर दोस्तों आप केमिकल इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप सिंपली जो हल्दी पाउडर रहता है हमारे पास, हर एक के घरों में किचन में पाया जाता है, तो आप उसका एक आधा चम्मच जो लेकर अपने पौधे में डाल सकते हो डिल्यूट करके पानी में। इसके साथ आपके पौधे में कोई भी फंगस नहीं आएगी। या फिर अगर आपका प्लांट है, काफ़ी बार आपने देखा होगा कि ऊपर से जो ब्रांच है काली पड़ना शुरू हो जाती है, तो वैसे ही आपको इशू समस्या इस पौधे में नहीं आएगा। तो पानी थोड़ा सा कम ही डालिएगा। पहले जैसे आपको मैं दिखा रहा हूँ, मैंने बहुत कम पानी डाला है, जितना हमारे पौधे के आसपास मिट्टी को मॉइस्ट होने के लिए ज़रूरत है तो हम उतना ही हम पानी डालें, ज़्यादा बेहतर है। क्योंकि अभी प्लांट हमने लगाया है, ये धीरे धीरे से अपनी रूट्स की जो ग्रोथ है शुरू करेगा, डेवलपमेंट इसकी शुरू होगी। और साथ में आप देख सकते हो क्योंकि जो ग्राफ्ट है वो बहुत ऊपर है जाकर, तो ये स्टिक बहुत लंबी है, इसको सपोर्ट भी ज़रूरत है, क्योंकि आसपास हवा चलने के कारण या फिर काफ़ी बार हम शिफ्टिंग वगैरह करते रहते हैं, उस वक्त इस प्लांट की रूट स्टॉक टूट सकती है। तो इस वजह से तो मैंने इसको ट्रांसप्लांट कर लिया है। बहुत आसानी से दोस्तों हम लगा सकते हैं। अभी जो ये महीना है इसमें मैं ज़्यादातर गुलाब के पौधे लेकर आता हूँ हर एक साल। इसके बाद मैं नहीं लेकर आऊँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। अगर लेकर भी आऊँगा बहुत सही से उनको ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा, क्योंकि एक आध बार भी अगर पौधा है जड़ों से उसकी मिट्टी थोड़ी सी भी ज़्यादा निकल गई ज़्यादा गर्मी में तो प्लांट बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से तो हमारा प्लांट है दोस्तों अभी रेडी हो गया। इसको हम दो तीन दिन के लिए शेडी एरिया में रखेंगे, धीरे धीरे से हम इसको धूप में शिफ्ट करना शुरू कर देंगे। ये दोस्तों इसको तीन से चार दिन हो गए थे लगाए हुए और अभी आप देख सकते हो इसमें जो फूल है खिलना शुरू हो गया है। मेरे पास ये कलर पहले है, पर इसके ऊपर हम और भी ग्राफ्टिंग करेंगे जैसे मैंने आपको बताया है, तो वो हम ट्राई करके देखेंगे ज़रूर। पर अभी के लिए इस सीज़न के लिए फ़िलहाल इसके ऊपर यही ग्राफ्ट रहेगी और इसको हम अच्छे तरीके से टेक केयर करेंगे इस पौधे की। तो आप भी दोस्तों लगा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ इस पौधे की कीमत क्या थी, तो हर एक जगह पे अलग अलग रहता है। हमारे यहाँ पे इसकी जो कीमत है वो है वन एटी रुपीज़। मुझे वन एटी रुपीज़ में ये प्लांट मिला था और नॉर्मल जो छोटी ग्राफ्ट वाले होते हैं तो वो मुझे एटी टू हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पे मिल जाता है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अगर आपको चाहिए कि हम रोज़ को कौन सा फर्टिलाइज़र इस वक्त दे सकते हैं इस महीने या गर्मियों के महीने, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपके लिए वो भी वीडियो बना दूंगा। So thank you for watching and please please do subscribe my YouTube channel.